हाई गाईज जो हम लोग फोरण की का यूज़ करते हैं तो हमारे पास यह एक option आता है आप इन तरीकों से कर सकते हैं जिसे on delete cascade on delete set null on delete no action on delete restrict यह सारे keywords जो हुब भाहू आपको लिखने हैं जो आप फोरण की लिखते हैं statement उसके जरस्ट नीचे कब कैसे और कहा और इनमें क्या-क्या हो सकता है इनमें क्या-क्या होता है कि इसकी condition आप इसका यूज करेंगे मैं one by one आपको example कि साथ इसका बताता जाओंगा ठीक है अगली आने वाली कुछ videos में बस फिलाल इतना जान ल दिलाओर बस दिलाओंगा जाने जाने वाँ जास्ट आपको और इसका जाने बस दोरी आयगर वाली काईवद करेंगा शावाली आने लिखते हैं वाली कि नापको में आन यान्या होता है।